नवश्कार मनिगुरू इंशॉर्णस पेशलों में आपका स्वागत है मैं हूप लगी अरुम वर्मा इंशॉर्णस के बारे में तो हम हमीशा बात करते हैं लेकिन इस पार एक दूसरे पहलू पर बात करेंगे हाल में हैदरबाद के एक डॉक्टर ने 12 साल के लेक टर्म प्लान खरीदा है इसमें कोई नई बात नहीं है लेकिन दिल्चस पात ये है कि डॉक्टर सहाब की जो उम्र है वो है 60 साल मौझदा लाइफस्टाइल में सीनियर सिटिजन्स पर फिनैंशल जिमेदारिया तेजी से बढ़ रहे हैं जिसके चलते 50 साल से जादा के लोगों में टर्म प्लान लेने वालों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है उम्र के इस पड़ाव पर टर्म प्लान खरीदना कितना सही है इसे जानने के लिए हमारे साथ है संतोष बहुत बहुत स्वागत है कार्क्रम में आपका जहां तक बात है 50 प्लस एज की सम्हाओ ये कैसा पड़ाव मारा जाता है कि अब रिटार्मेंट में महस 10 साल बाकी है और ऐसी एज में एक टर्म प्लान लेना याने कि जो आम तोर पर वरकिंग लाइफ को दरशाता है कि जब तक आप काम कर रहे हैं तब तक आप लाइफ अपनी फैमिली को फिनाशली से क्यूर करने की सोचते हैं ट्रेंड कितना चेंज हुआ है और यह जो एक्जामपल हमने या पर दिया इसके बारे में कुछ पताईए देखिए टर्म प्लान जब तक आई थिंक उमर से रिलेटेड नहीं है जब तक आप एक अरिंग इंडिविजल है और आपके अपर डिपेंडेंस है आप किसी को सपोर्ट कर रहे हो तब तक टर्म प्लान आपके पास होना चाहिए तो चाहें वो 50 यह के बाद हो 50 यह के टर्म प्लान लेने वाले लोग जो 50 से उपर जो लोग है उन लोगोने जो टर्म प्लान खरीदा था एक साल पहले वो लगभग 1.5 परसंट थे जब कि इस साल 2016 में हमने देखा कि लगभग 3 गुना जादा लोग बढ़ गए है जो 50 साल के उमर के से जादा वाले लोग है जो आपने कुछ आख्ड़े भी यहाँ पर दिये कि जहां 1% लोग खरीते थे अब शायद 3% लोग है जो इस एज ग्रूप के अंधर लेकिन टर्म प्लान ले रहे हैं कुछ और आख्ड़े में आपके सामने रखना चाहूंगी संतोष डब्रू एच्चो की एक रिपॉर्ट है हाला कि यह 2016 की डिपॉर्ट है इसमें लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो इंडिया में है उसमें कुछ आख्ड़े दिये गए थे कि इसमें एक माइनर चेंज एक माइनर इदाफा देखने को मिला है और फिलाल जो एक एवरेज एज है इंडियन मेल की वो करीब-करीब 66.9 यह जबकि जो एक इंडियन फीमेल की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी एज है वो 69.9 यह जो इस रिपोर्ट को भी देखे या फिर ओवर जैसे आपने कहा कि अभी क्योंकि काफी लोग ऐसे हैं जो 60 प्लस के बाद भी जॉब में या फिर कह सकते हैं अपना खुद का कुछ काम कर रहे हैं तो वो सालरीट के अंदर ना भी आए लेकिन स्टिल यह वरकिंग और उनकी जो फिनांशल रिक्वार्मेंट्स हैं और फैमिली को लेकर जो फिनांशल रिस्पॉंसिबिलिटीज हैं वो अभी ज्यादा है जिसके चलते टर्म प्लान लेना काफी इंपॉर्ट होती है जिसके चलते आप अपनी 50 या से 60 यह में भी आपके बच्चे हो सकता है एक पॉसिबिलिटी है कि आप पर फिनांशली डिपेंडेंट हो इसलिए इंपॉर्टेंस काफी बढ़ी है टर्म प्लान की लेकिन इसके अवेर्नेस कितनी बढ़ रही है देखियें टर्म प्लान की अवेर्नेस ओवर ओल कम है तो नौट जिस्ट नौट जिस्ट फिफ्टी यह और अबव मैं कहूंगी ओवर ओल तर्म इंशॉर्टेंस की जो हमारी देश में अवेर्नेस है वो काफी कम है आज भी काफी लोग इंशॉर्टेंस के नाम पे इंडिया में अभी भी टर्म प्लान अपने आपके लिए कंसिडर करते हैं जिबकिकर आप देखेंगे तो एक बहुत मामूली कीमत में बहुत कम प्राइस पे एक अच्छा कवर आप अपने आपके लिए सकते हैं चाहे आप अगर आप 30 यह की एज पे हैं आप एक क्रोड का हैं आपको एक क्रोड का कवर लगबख 40,000 की आसपास में मिल जाएगा तो काफी कम प्राइस में आपको एक अच्छा कवर अपने आपके लिए आप ले सकते हो राइट अवेरनेस मैं कहूंगे बहुत लिमिटेड हैं अभी इस वारे में लेकिन सबशना बहुत जरूरी है क कि जब बात टर्म प्लान की होती है ये किसी तरह का इंवेस्मेंट नहीं है ये एक रिस्क कवर है जिससे आप अपने फैमिली को किसी भी अन्होनी से या कह सकते हैं फिनैंशली आप सेक्योर कर सकते हैं इमर्जेंसी की सिचुएशन में जहां तक बात है ऑप्शन की अभी स कवर की सुविदा थी और उसके बाद देरी देरे कई और कांपनीज के प्लान जाये हैं अभी जो प्लान्स अवेलिबल हैं क्या उसमें बहुत सारे ऑप्शन्स हैं या फिल लिमिटेड है और कितना कवर यानि किस एज तक उसमें कवर मिलेगा देखेंगे कुछ टाइम पहले तक की पांचा साल साथ साल पहले की बात है जबकि ऑफलाइन टर्म प्लान्स मार्केट में अवेलिबल थे और उनलाइन नहीं थे उस टाइम पे 55-60 साल तक कहीं कवर मिलता था आपको एगन ने एक उनलाइन टर्म प्लान लांच किया था और उसके बाद सारी कंपनीज, सारी लाइफ इंशॉरेंस कंपनीज के पास एक टर्म लाइफ ऑनलाइन प्लान है जिसमें कवरेज काफी अच्छा लगबग आप 80-85 येर्स तक का कवरेज ले सकती हैं तो आपको चॉइस किकर आप बात करेंगे कम सक्रम 17-18 प्लान्स ऑनलाइन प्लान्स होंगे आपके पास जिससे आप चूज कर सकते हो कि अच्छा प्लान अपने आपके लिए और कुछ ऐसी कंपनीज है जिसे एगान लाइफ भारती एकसा लाइफ जो कि अगर आप 18 साल के हैं या 20 साल के हैं तो भी आप अपना कवरेज 80 या 85 येर्स तक का ले सकते ह जहां तक अगर आप बात करोगे बड़ी कंपनीज की जो आज प्रोटेक्शन को बहुत सीरियसली ले रही है और टर्म इंशॉरेंस को प्रोमोट कर रही है वो प्लान्स है आप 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 अच्छा कवरेज अप्टो 75 येर्स का कवरेज प्रोवाइड कर रहे हैं तो च तो आपको अच्छा कवर अच्छे राइडर और अच्छा प्राइस में ये प्रोड़क्ट आपको मिल जाएगा राइट तो इंडिविश्वल पर तो डिपेंड करेगा है कि आपकी क्या प्रोफाइल आप किस फील्ड में हैं आप कितने साल तक जॉब करने वाले हैं लेकि साथ PNB MetLife मेरा टर्म प्लान ये इस नाम से एक प्लान अवेलेबल है मार्किट में साथी भारती एकसा का फ्लेक्सी टर्म इसमें 85 यह तक का कवरेज है यानि कि एक प्लस पॉइंट है इगान के तरफ से भी जो प्लान सबसे पहले जो लांच वा वो 80 यह तक की कवरेज साथी HDFC के भी कुछ प्लान अवेलिबल हैं आप कंसेर कर सकते हैं क्लिक टू प्रोडेक्ट मैग्स का भी एक ओन्लाइन टर्म प्लान ओटीप के नाम से इसके काफी एड्ज भी काफी पॉपिलर फिलाल हो रहे हैं पहुत सारे ओप्शन हैं अगर ज्यादा एज है तो भी घ संतोष आपने का कि ओन्लाइन में ना सिर्फ कन्वीनियंस है वलकि एकॉनमिकल भी होता है फैमिली की रिस्पांसपिली डेफिनिटली आपकी प्रायरिटी है लेकिन अगर सारी चीजों को कंसिडर करें तो बहुत सारे ओप्शन आपको मिल जाएंगे लेकिन जहां तक बात है कवरिज की अगर हम लोर साइट पर यानि 30 यह के निर बाउट हम खरीते हैं तो जैसे कहते के 15 to 20 टाइमस हम ले सकते हैं तो क्या 50 प्लस की एज में भी सेम थाम रूल लागू होगा संतुष मैं खाऊंगी अगर 50 यह प्लस की एज है तो आपको 10 टाइमस अपना कवर लेना सही रहेगा और आपको 10 टाइमस एक थम रूल है यह आपके प्रोफाइल पर भी डिफेंड करेगा तो अगर आपकी इंकम कितनी है और आपकी लाइबिलिटी कितनी है लाइबिलिटी में जा तो नजर में रखके आपको एक टर्म प्लान लेना चाहिए तो थम रूल है 10 टाइमस यांगर एज के लिए 15 और 20 टाइमस होता है पचास साल के उपर मैं 10 टाइमस का होंगी तो यानि जो बेसिक थम रूल है जो आप किसी भी एज में टर्म प्लान लने जाएंगे वो ही यहां पर लागू होगा आप अपनी एज से 10 टाइमस भी आप टर्म प्लान का कवर सिलेक्ट कर सकते हैं जहां तक बात है अगर वान करोर जो की आमतोर पर काफी लोग वान करोर करोर तक का कवर लेते हैं वान करोर साथी 50 लैक्स दो आप्शन संदोश में आपसे जाना चाहूंगी अप्रॉक्सिमेटली कितना प्रीमियम रहेगा इस एज ग्रूप के लिए लगभग जो प्रीमियम रहेगा आप अगर 55 साल की उमर लेते हो और अगर 15 साल का टर्म लेते हो आप तो लगभग आपको रेंज जो है 37,000 तो 45,000 तो 40,000 के आसपास का प्रीमियम होगा एक रोड कवर के लिए और अगर आप आधा कवर ले रहे हो पचास लाग का कवर ले तो उसी एज के लिए लगभग 20,000 का आपको प्रीमियम पे करना पड़ेगा राइट तो आपके सामने ऑप्शन्स भी है आई प्रोटेक्ट स्मार्ट जो क्या ऐसे से लाइफ का प्लान है इसके अलावा क्लिक टू प्रोटेक्ट आप जो HDFC के तरफ से प्लान अबेले मैक् इस सारी वेबसाइट से उप्शन से अग्रिगेटर से जहां पर आप कंपारेजन कर सकते हैं और डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा टर्म प्लान बहतर है लेकिन जहां तक बात हम इंपसाइज कर रहे हैं इसकी इंपोर्टन्स की और बदलते वे ट्रेंड की एक लगता है कि शायद लोगों में awareness levels बढ़ेंगे क्योंकि जो WHE की रिपोर्ट है वो यह मानती है कि 2050 तक जो senior citizens की जो age है उसमें 200% से जादा का इजाफा हो सकता है तो अगर awareness levels बढ़े तो definitely penetration भी बढ़ेगा लेकिन अभी भी देखा जाए तो कह सकते है tier 2 है tier 3 cities में शायद उत भी विद देम आपसलूटली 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 आइटिंक हमें अगर आप लास्ट 20 यह में ही अगर देखें तो 1995 में जो expectancy थी life expectancy वो लगबग 58 years की थी अब जो 2015 की रिपोर्ट है उसके I think the number the data that it says is 68 जो average है वो 68 है तो जैसे healthcare improvement हो रहा है country में वैसे life expectancy बिलकुल ब बढ़ेगी और दूसरी चीज़ यह है जो हमें देखनी चाहिए दाट लोग आजकर जो formal retirement age है जो 60 years formal retirement age मानी जाती है उसके बाद भी काफी लोग जो salaried लोग है वो भी अपना कुछ का कुछ start करते हैं या खुद कोई income generation का आप source जरूर देखते हैं लोग घर पे नहीं बह हो सकते हैं कि वो एक lifestyle है जो maintain करना चाहते हो या फिर यह हो सकता है because आज marriages late हो रही है children are born late तो हो सकता है उनकी dependency भी हो तो जरूरत भी हो सकती है और एक lifestyle maintain करने की जरूरत हो सकती है तो इसलिए आप देखेंगे that 60 years की formal retirement के बाद भी काफी लोग जो है आज भी काम कुछ job या क वो खुद का self employment start करते हैं तो एक तो lifestyle जिससरे से change हो रहा है तेजी से इसमें बदलाव आ रहे हैं डामन की age में भी change आएगा यह हम सभी मानते experts पी यही मानते